Hi friends, Siddharth here from Technobuzz.net. आज मैं आपको बताऊंगा वोल्ट का ऑप्शन आप अपने Redmi Note 3 या Redmi 3S में कैसे फिक्स करें कि आपको वोल्ट की ऑप्शन नहीं आ रही हो। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैं Redmi Note 3 phone use कर रहा हूं और ऊपर आपको कोई सिग्नल नहीं दिख रहा, और यहाँ पे भी मैंने मोबाइल डाटा डाटा ऑन कर रखा है, नो सर्विस आ रहा है लिखा, आप देख सकते हैं नो सर्विस, और मैं इसके अंदर Jio SIm यूज़ कर रहा हूँ। तो दोस्तों, ये दिक्कत काफ़ी लोगों को आ रही है काफ़ी दिनों से। वो उन्होंने काफ़ी लोगों ने मेरे वीडियोस के ऊपर कमेंट किया, जो मैंने पहले वीडियो डाले हैं कि वोल्ट को कैसे फिक्स करें या Jio SIm को कैसे यूज़ करें या Jio SIm का बारकोड कैसे निकालें। तो दोस्तों, मेरे को काफ़ी लोगों ने मेल की, काफ़ी व्यूअर्स ने मेरे को कमेंट किया कि पूछा कि सर वोल्ट को कैसे फिक्स किया जाए, उनके फ़ोन में वोल्ट नहीं चल रहा है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आप एक चीज़ बात का ध्यान रखें, आप एम आई की साइट पे जाइए और Redmi Note 3 और Redmi 3S दोनों फ़ोन्स के बारे में उनके स्पेक्स चेक करिए। उसमें साफ साफ मेंशन किया है कि वोल्ट फंक्शन जो है सिम नंबर वन यानी नंबर वन स्लॉट में ही काम करेगा। हाँ, काफ़ी सारे हैक्स हैं जिसकी वजह से आप सिम टू को में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, बट मैं उसको रिकमेंड नहीं करता। उसमें कई बार क्या होता है, बार बार सिग्नल लॉस्ट हो जाता है, आप वोल्ट का ऑप्शन नहीं देख पाते। और दूसरी बात दोस्तों, कई लोग कह रहे हैं उनको वोल्ट का ऑप्शन नहीं दिख रहा है बट उनके स्क्रीन पे एच डी लिखा रहा है। तो दोस्तों, ये भी आपको जानना पड़ेगा, एच डी और वोल्ट दोनों एक ही चीज़ है। अगर आपकी स्क्रीन पे नोटिफिकेशन बार पे एच डी लिखा आ रहा है और आप अपने फ़ोन से कॉल कर पा रहे हैं Jio SIm से, that means volt आपके फ़ोन में अच्छी तरीके से काम कर रहा है। अगर वोल्ट फ़ोन में काम नहीं कर रहा है तो that means आप अपने फ़ोन से अपने फ़ोन से Jio SIm से कॉल नहीं कर पाएंगे। आप डाटा तो यूज़ कर पाएंगे पर कॉल नहीं यूज़ कर पाएंगे। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आपका फ़ोन जो है एल टी इनेबल्ड होना चाहिए, उसको में वोल्ट का ऑप्शन होना चाहिए। और ख़ासकर मैं आपको बता रहा हूँ Redmi Note 3 और Redmi 3S दोनों फ़ोन में सिम स्लॉट नंबर वन में ही ये ठीक तरीके से काम करता है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ऊपर हमारे वोल्ट नहीं लिखा रहा है ना एच डी लिखा रहा है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो ये चेक करना है कि आपका जो सिम है सिम नंबर स्लॉट वन में है कि नहीं। तो वो मैं चेक कर चुका हूँ, मैंने सिम स्लॉट वन में ही डाला है। अब मैं क्या करूँगा, सेटिंग्स में जाऊँगा। अब आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है जो आपको चेक करनी है। SIM card and network, mobile networks में जाइए। आप देख रहे हैं हमारा नंबर वन सिम दिखा रहा है, ये नंबर वन लिखा है आगे, तो that means ये नंबर वन सिम है, स्लॉट है, और हम इसमें जियो फोर जी सर्विसेज यूज़ कर रहे हैं। अब आपको क्या करना है, इसमें जाके सबसे पहले ये चेक करना है जो आपका प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप होता है, सेकंड लास्ट लास्ट ऑप्शन जो आप देख पा रहे हैं, ये एल टी इनेबल्ड होना चाहिए, अदरवाइज आप वोल्ट की फैसिलिटीज नहीं ले पाएंगे। वोल्ट का फंक्शनैलिटी तभी काम करता है जब आपका जो प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप है थ्री जी पे ना होके फोर जी या एल टी पे हो। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए गलती से मेरे फ़ोन में अभी ये थ्री जी सिलेक्ट हो रखा था। अब मैं इसको प्रेफर एल टी कर दूंगा। प्रेफर एल टी करते ही आप देखेंगे ऊपर सिग्नल आ गए हैं और फोर जी लिखा भी आ गया है, मगर वोल्ट अभी भी नहीं लिखा है, आप जस्ट देख पा रहे हैं। ठीक है, देखिए अब वोल्ट भी आ गया है। तो दूसरी बात क्या होता है, कई बार वोल्ट यहाँ पे नहीं लिखा आता है तो आपको क्या करना है, वापस जाना है और ये जो सेटिंग है वोल्ट इनेबल्ड और डिसेबल्ड, इसको एक बार ऑन ऑफ करना है। अगर तब भी नहीं हो रहा है तो आप क्या कीजिए, पहले इसको ऑफ कीजिए, अपने फ़ोन को रीबूट कीजिए और फिर इसको ऑन ऑन कीजिए। आपको कुछ ही देर में ऊपर वोल्ट का ऑप्शन लिखा हुआ आ जाएगा, जैसे ये मेरे को ऊपर आ गया है। दूसरी बात, कई लोगों के फ़ोन में जब सिम डालते हैं तो एपीएन सेटिंग्स नहीं आ पाती हैं या एपीएन सेटिंग्स उनकी करप्ट होती हैं, जिसकी वजह से वोल्ट इनेबल नहीं हो पाता है। तो उसके लिए फिर से आपको क्या करना है, जियो फोर जी सिम पे क्लिक कीजिए, अपने जो ये देख रहे हैं आप नीचे एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर क्लिक करेंगे, वो आप देखेंगे इंटरनेट या ये सेटिंग होनी चाहिए कि आपको सेटिंग पे क्लिक करिए और ये जियो नेट सेटिंग इसमें खुलनी चाहिए। जैसे आप देख पा रहे हैं नेम इंटरनेट है, उसका नेम इंटरनेट है दें। एपीएन जरूर आपका जियो नेट होना चाहिए, बाकी सब डिफॉल्ट सेटिंग होनी चाहिए। अगर आपकी ऐसी नहीं है तो एक बार चेंज कर लीजिए। जो नेम अगर आपका जियो फोर जी है या जियो है, उसको एक बार इंटरनेट पे चेंज कर दें और एपीएन सेटिंग जियो नेट ही रहनी चाहिए और उसे जाके सेव कर दें। सेव करने के बाद आप उसे फिर से चालू कर सकते हैं। अगर आप तब भी नहीं चल रहा है तो मैं आपको दूसरी चीज बताता हूँ। नीचे आप ये दो बटन देख रहे हैं, एक न्यू एपीएन और एक reset to default. Reset to default पे एक बार क्लिक करें, आपको मैसेज आएगा रिसोर्ट रिस्टोरिंग डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग्स। थोड़ी देर में देखिए रिस्टोर हो गया है, नीचे लिखा है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग्स और वोल्ट ऑप्शन हमारा अब फिर से आ गया है वापस। अगर ये आपका वोल्ट ऑप्शन उस, उस टाइम नहीं आ पाता है तो आप एक बार रीबूट करें, इसको रीसेट सेटिंग्स करने के बाद आप बड़े आसानी से वोल्ट का ऑप्शन अपनी स्क्रीन पे देख पाएंगे और नेट को यूज कर पाएंगे। फिर कुछ लोगों का ये कहना होता है कि वोल्ट ऑप्शन आने के बाद उनकी स्पीड नहीं आती है, जियो फोर जी सिम बहुत स्लो चलता है। तो दोस्तों उसके लिए भी एक वीडियो है जो बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, जिसको मैं काफ़ी दिनों से वो टिप्स को यूज़ कर रहा हूँ और अच्छी स्पीड कम से कम 15 टू 20 एमबीपीएस अपने रूम में बैठ के ले रहा हूँ। अगर रूम से बाहर जाता हूँ तो मेरे को वो स्पीड 30 टू 40 एमबीपीएस आ रही है। आप वो सेटिंग्स, उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से चेक कर सकते हैं और उस वीडियो को जरिए आप अपने कुछ एपीएन सेटिंग्स में कुछ छोटे मोटे चेंजेस करके आप अपनी स्पीड को काफी अच्छा बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ चीजें थी जो आपको याद रखनी थी कि पहली बात कि आपका सिम सिम स्लॉट नंबर वन में होना चाहिए। दूसरी बात, आपका जो मोबाइल नेटवर्क है वो फोर जी होना चाहिए या एल टी होना चाहिए। अगर वो थ्री जी पे सिलेक्टेड है तो उसे फोर जी एल टी पे लिख के आए। तीसरी बात, इसमें जाके इनेबल वोल्ट का ऑप्शन है उसको क्लिक करें। और चौथी और आखिरी बात, अगर तब भी नहीं हो रहा है तो एपीएन सेटिंग्स में जाएं और चेक करें कि आपके इंटरनेट में इंटरनेट लिखा हो और एपीएन में जियो नेट लिखा हो। अगर तब भी नहीं हो रहा है तो उसके बाद नीचे एक ऑप्शन आपको मैंने दिखाया था, जैसे ये नीचे देख रहे हैं आप रीसेट टू डिफॉल्ट, उसको करते ही आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। रीबूट कीजिए डिवाइस को और वोल्ट का फैसिलिटीज का एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों ये सबसे बढ़िया तरीका था, आप इसको आजमाइए और जांचिए और परखिए। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आता है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपकी पूरी तरीके से मदद करूंगा।
उम्मीद करता हूं आपको आज का हमारा ये टिप और ये वीडियो पसंद आया होगा। और ऐसी वीडियोस के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें। मैं रोज एक नया वीडियो डालता हूं जिसमें आप मोबाइल टिप्स और काफ़ी सारी टिप्स सीख सकते हैं। तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you, take care, bye bye.